जो खोखानी लंबाई पहड़ाई अने उचाई अनुक्रमे हैं सी 40 अने 20 सेमी होए तो 40 सेमी लंबाई वाड़ा कितला चौरस कागर खोखा पर लगावी सकाई इसले आपने कोखू बनाई दिए एक खोखू क्लियर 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 आल नाबू छे लंबाई हैं सी पचे 40 इसले आपने 40 माने लिए 40 अने 20 सेमी उचाई इसले 20 माने लिए क्लियर क्लियर 24 अगर आपने लगावी सक्के आ शोदू आनू छे त्याना माटे आनू पुष्ट पर शोदू पड़े तो आनी केटली पुष्ट हैं केटली बाजू थाए केटला भाग थाए उपल्व एक नीचे लेए 2 आ बाजू 3 आ बाजू 4 5-6 पांच आगर 6 तो कुल 6 थाए येटले जो आपने आने मानिये आ आ जे छे लंबा एटले L लेली दो पहड़ा एटले B लेली दो उचा एटले H लेली दो तो जो आनी बाद करिया एक आ बाज बाड़ा पांच आए तो यहां सुचे B अने L एटले L B एक अख़त थे तो उपर L B एवो नीचे L B प्लस फरेती L B जे उपर एवो जो नीचे आ बाज जो जो ये तो आ H छे L B ओके B H एटले आ जे छे A आज बस्तों पाचलनों आहीं बत्ता हो जे एटले A B थे आए B अने आ रहे हो H आ बनने भाग मा शू आवे B H आवे B H आशो धुओ तो मारे शू करो पड़े B H B H B गुणिया H जो आ बाज B H एवो पेली बाज B H एटले बीज़ एक फरेते B H क्लियर अवे ख़र रहे हो आब बाजना भाग तो A H छे तो A यह सू थाए H थाए अने A L छे तो A सू थाए L तो A बाजना भागने जो मारे शू दो है तो यह सू आई H L ओके H L प्लस जेवाबाद छे वो पेली बाज आशे H L क्लियर तो B वकत L B V H H L बद्द्दज वर्ष तो B B वकत आउ यहनो मतलब छू थाए 2 L B V H H L थाक्यू शुद्रा तो हवे L अने B L केटला छे L एले लंबाई हवे हवे गिद्दू के 47 लंबाई वाड़ा 14 कागर खोखा पर केटला लगावी सकाए कागर नूँ क्छेत्र कागर नूँ क्छेत्र फड़े लंबाई गुणिया लंबाई 20 गुणिया 40 40 44 44 सेमी स्क्वेर हवे आपने केटला कागर खोखा उपर लागे छे कागर नू क्छेत्र फड़ पुष्ट फड़ आवी गयो 11,000 अने कागर नूँ आवी गयो 600 सुन गई सुन गई सुड़ सित्ता एक सो बाद जवाब अशे साथ साथ कागर जोई है केटला कागर जोई है साथ कागर जोई है स्री सरस्वती इंस्टिट्यूट आओ अने अमारी सफ़ताना सहभागी बनो अवर वेबसाइट इस www.johummeriaka.com अवर फेस्बुक इस सक्सेस ओफ SSI यूटुब निक स्री सरस्वती इंस्टिट्यूट वी हैव इंस्टिटल आओ स्री सरस्वति इंस्टिट्यूट वी हैवेवेव 120 11 सबसेण सके अvers mobile Mobile 990-40-2020-111 Mobile 968-70-69-222 Thank you For more information, visit www.fema.org For more information, visit www.fema.org